हेलो फ्रेंड्स, तड़का किचन में आपका स्वागत है। लॉकडाउन का समय है। अगर हम मन करता हो मीठा खाने का, बाज़ार भी नहीं जा सकते तो ऊपर से मौसम भी सुहावना हो जाए तो उस समय मन करेगा मालपुए का। आज मैं बताने जा रही हूँ मालपुए कैसे बनेंगे। सबसे पहले हम चाशनी तैयार करेंगे, यानी शुगर सिरप। एक पैन ले लिया है हमने, उसमें हम दो कटोरी पानी ले रहे हैं। सारी मेजरमेंट के लिए हमने सेम साइज़ की कटोरी यूज़ की है। जितना पानी लिया है, उतनी ही हम इसमें चीनी यानी शुगर डालेंगे। ये आप ध्यान रखना, अगर मेजरिंग कप नहीं है तो सेम साइज़ की कटोरी ले लेंगे। इसको लगातार हिलाते रहेंगे। कई बार ऐसे होता है, अगर नहीं हिलाते तो वहाँ पे चीनी इकट्ठी हो जाती है और बर्तन के तले पे लग भी सकती है। इसमें दो इलायची फ्लेवर के लिए डाल दी। हमने इसको इतना गाढ़ा करना है कि थोड़ा हमें ये चिपचिपा सा लगे। हमने एक तार या दो तार वाली चाशनी नहीं बनानी, उसका कोई चक्कर नहीं है तार वार का। चलो, चाशनी हमारी रेडी हो गई है। अब हमने इसके लिए एक कटोरी सिंपल वाली सूजी ली है। अगर आपके पास सूजी मोटी है तो आप उसको पीस के बारीक भी कर सकते हो। वो हम आपको करके दिखा रहे हैं। मैंने पैन में डाल लिया है। सेम वही वाली कटोरी आप देख रहे हो, मैंने सारी मेजरमेंट के लिए यूज़ की है। सूजी देख लो, बारीक हो गई है। क्योंकि अगर आप मोटी रखेंगे तो जो मालपुए बनाएँगे तो वो फट भी सकते हैं, अच्छी शेप नहीं लेंगे। अब हम इसमें गेहूँ का आटा डाल रहे हैं, जिससे हम चपाती बनाते हैं। दो कटोरी हमने गेहूँ का आटा लिया है। मेजरमेंट सेम कटोरी से हो रही है। एक कटोरी सूजी पीस ली है, दो कटोरी गेहूँ का आटा डाला है। अब हम इसमें सौंफ डालने जा रहे हैं। सिंपल जो हरी सौंफ होती है, खाने के बाद खाते हैं। अगर आपको वो अच्छी नहीं लगती तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, अगर अगर आप डालोगे ना तो इसका फ्लेवर अच्छा आएगा। एक टेबलस्पून के बराबर हम डाल रहे हैं इलायची पाउडर, जो अच्छी खुशबू देता है, खाने में खाने में टेस्ट को भी बढ़ा देता है। अब इसमें हम दो चम्मच घर के दूध से निकली हुई मलाई डाल रहे हैं। आप इसमें मार्केट वाली क्रीम का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें दूध डालने जा रहे हैं जो नॉर्मल टेम्परेचर पे है। इसकी कोई पक्की मेजरमेंट नहीं है, क्योंकि कई बार सूजी की क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है कि वो कितना मिल्क एब्जॉर्ब करती है। एक बार दो कटोरी डाल के हम इसको हिला के देखेंगे, मिक्सर जार को चला कर देख लेंगे, ये अभी गाढ़ा लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा दूध और डाल देंगे।
इसका कोई इतना हार्ड रूल नहीं है कि मिल्क कितना पड़ेगा। वो हमने कंसिस्टेंसी चेक करनी है, वो आपको दिखा देंगे। तो फिर आइडिया हो जाता है कि कितना मिल्क इसमें जाएगा। हमने ना इसको ज़्यादा पतला बनाना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखना है। अब हम इसको एक कंटेनर में निकाल लेंगे। कंसिस्टेंसी देखिए कितनी है। ना गाढ़ा है, ना पतला है, क्योंकि अगर पतला होगा तो जब मालपुआ pan में डालेंगे तो फैल जाएगा, वो शेप ही नहीं ले पाएगा। अगर बहुत गाढ़ा रख लिया तो वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। देख सकती हैं कि नॉर्मल कंसिस्टेंसी है तो फिर उसी हिसाब से हम मिल्क भी सेट कर लेंगे कि कितना चाहिए। आप थोड़ा थोड़ा डाल के मिक्सी जार घुमा सकते हैं। अब इसको 10 मिनट तक रख देंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं, सारा बैटर अच्छे से फूल गया है, सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। एक बार फिर से कंसिस्टेंसी देख लीजिए। मालपुए बनाने के लिए बैटर रेडी है। हमने एक पैन गैस पे रख दिया है। इसमें हमने बिना खुशबू वाला, तेज खुशबू ना हो जिसमें वो वाला ऑयल लिया है। आपने अपनी इच्छा के अनुसार कोई भी ऑयल ले लेना है, पर उसमें तेज खुशबू ना हो, जिसके कारण हमारा जो टेस्ट है वो मालपुए का ख़राब हो सकता है। मालपुए बनाना हम स्टार्ट करेंगे। कोई भी करछी ले लीजिए, जितना साइज़ आप चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली। तेल गर्म हो रहा है, उसको उसमें मालपुआ डालने से पहले हम उसका टेम्परेचर ज़रूर चेक करेंगे। ना ही वो ठंडा होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए। और एक बार और आपने क्या करना है, फ्लैट पैन लेना है। मालपुए बनाने के लिए ये ज़रूरी है। राउंड नहीं लेना तो उसमें शेप नहीं आएगी मालपुए की। तो ऑयल भी बहुत कम लगता है इसमें। आप देख रहे हो कि कितना कम ऑयल हमने डाला है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें हम मालपुए थोड़ा करछी को ऊपर करके डाल देंगे। साइज़ तो अपने आप सेट हो जाता है, छोटे बड़े का कोई चक्कर नहीं है। छोटे मालपुए भी बहुत अच्छे लगते हैं। आंच को हमने कम कर दिया है। ऊपर जाली देख रहे हो, जाली बन रही है, इससे पता चल रहा है कि हमारे मालपुए अच्छे लग रहे हैं। ये वाला स्टेप जो मैं कर रही हूँ ये बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है, जब मालपुए को पलटते हैं ना तो जो ऊपर वाला बैटर होता है वो सारे घी में फैल जाता है। फिर से हम डाल रहे हैं मालपुए का बैटर। अपने आप ही ये अपनी साइज़ और शेप ले लेता है। ऊपर से अच्छी तरह जाली बन रही है। ऐसे चिमटे की हेल्प से आपने इसको पलट देना है। इसमें बनाने इजी रहता है।
बार बार हम डाल के आपको दिखा रहे हैं। कई बार लगता है कि मालपुए बनाना बहुत मुश्किल है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, पर ये वाला स्टेप ज़रूर याद रखिए। ये एक ऐसी ट्रिक है जिसके कारण मालपुए बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं कि ऊपर वाला पार्ट तो पहले ही पक जाता है। जब हम इसकी साइड चेंज करेंगे तो कुछ भी फैलेगा नहीं, बड़े अच्छे से शेप लेगा मालपुआ। आप देख रहे हो ना, मैं साइड वाला ऑयल उठा उठा के स्पून की हेल्प से ऊपर डाल रही हूँ। नीचे वाला तो पक ही रहा है। जब हम इसकी साइड चेंज करेंगे तो कुछ भी ऊपर जो कच्चा रह जाता है कई बार फैलेगा नहीं। देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है मालपुआ। कुछ भी एक्स्ट्रा फैला नहीं जो ऊपर वाला बैटर होता है। जो चाशनी हमारी थोड़ी ठंडी हो गई थी, इसको हमने दोबारा थोड़ा सा गर्म कर लिया है। ज़्यादा गर्म नहीं करना हमने, तो चाशनी है जो फिर मालपुआ उसको पी नहीं पाएगा। ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा। हल्के से इसको इसमें डिप कर दिया। चाशनी, जब चाशनी पिएगा मालपुआ तो और भी सॉफ्ट हो जाएगा। ऐसे करके हमने सारे मालपुए चाशनी में डिप कर देने हैं ताकि उसमें अच्छे से मीठा चला जाए। अगर आप ज़्यादा मीठा चाहते हो तो थोड़ा ज़्यादा टाइम तक रख लें। हमने इसकी प्लेटिंग कर दी है, आपके सामने है। खीर मैंने पहले ही बना ली थी। नेक्स्ट वीडियो में खीर की recipe भी मैं डालने वाली हूँ। इसके ऊपर कटे हुए नट्स डाल दिए हैं, वो आप अपनी इच्छा के अनुसार कोई भी नट्स ले सकते हो। इसको गार्निश करने के लिए हमने चांदी का वर्क लिया है। ये हम नाइफ़ की हेल्प से लगा रहे हैं, जिसके कारण बड़ा इजीली लग सकता है। आप ज़रूर ट्राई करके देखना। धीरे धीरे वर्क उठाते जाइए और नाइफ़ की हेल्प से लगा दीजिए। कितना अच्छा लुक दे रहा है, क्योंकि वही चीज़ खाने को जल्दी मन करता है जो लुक में अच्छी लगे। इसलिए ये परफेक्ट होना भी ज़रूरी है कि देखने में वो चीज़ अच्छी लगे। तो दूसरे बहुत ईज़िली अट्रैक्ट होते हैं कि कितनी अच्छी लुक है। सिर्फ लुक ही अच्छी नहीं है, इसका टेस्ट भी बहुत परफेक्ट है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, Meri recipe अच्छी लगी तो please like, share and subscribe ज़रूर करना, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching.